वीडियो है इसमें मैं आपको एक बहुत ही अच्छी जानकरी देने वाला हूँ कि आजकल आप देख रहोंगे जियो का नेट का स्पीड का बहुत प्रॉब्लम चल रहा है अब लगतार देख रहे हैं कि ट्राई ने भी अभी एक अपना बयान जारी गिया है कि रिलाइंस जियो की स्पीड लगतार स्लो ही होती जा रही है तो जियो ने फिलाल एक ऑफिसियल न्यू इंटरनेट की एपियन की सेटिंग निकाली है लाँच की है वह अभी फिलाल अभी सभी के लिए नहीं है एचली में यह लीक हुई है और इसके लिए मैं आपको बताना च जाए तो यह सेटिंग तो अगर इस सेटिंग से आपका फायदा हो या आपकी इंटरनेट की स्पीड बढ़े तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा और सब्स्राइब जरूर करिएगा मेरे चैनल को चलिए दोस्तों देखते हैं वह एपियन सेटिंग इसके बाद आपको सिम कार्ड मेरे में सिम कार्ड के अंदर यह एपियन का उप्शन इसलिए आपके मोईल में अलग अलग होगा आप लोग मोईल में जो भी देख लीजेगा आप उसको एपियन सेटिंग में जाना आपको कहीं से भी जाना एपियन सेटिंग में जाना नही से नहीं आएगा आपको directly ही जाना पड़ेगा देख लीजेगा यहाँ आपको sim1 setting में access point names यहाँ आप देख रहे होंगी जियो की default setting यहाँ पर मैंने set की हुई है जो जियो default देता है इसको क्या करना आपको जाना है अंदर इसको delete कर देना है और एक new apn बनाना है new apn में आप name में रखिए कुछ भी रख सकते हैं नेम तो कुछ भी रख सकते हैं अपना नाम भी डाल सकते हैं चाहें तो तो मैं तो यहाँ पर डालना हूँ जियो केवल जियो okay apn में आपको करना है जियो नेट ध्यान से देखेंगा दोस्तों और इसके बाद आपको सीर्वर पर आना है सर्वर पर आपको डालना है www.mostly आपने यूट्यूब के वीडियो में देखा हुग apn सेटिंग करते हुए कि यहाँ पर जारता लोग www.google.com ही डालते हैं लेकिन जियो ने अभी रिसेंटली यह जो सेटिंग लांच की है इसमें इसने चेंजस की हैं इसमें चेंजस क्या आप देख लीजे जीओ डॉट कॉम ओके Google.com नहीं रखना आपको यहाँ पर रखना है www.go.com उसके बाद आपको कर देना है और सीधे MNC यह मेरे वायल में 871 है आपको वायल में कुछ भी हो सकता है 858 हो सकता है 841 हो सकता है तो प्लीज इसको मत आप चेंज करिएगा जो है जैसा है वैसा ही रहन दीजेगा फिर इसके बाद आपको APN authentication type में आना है इसको NUN कर देना है APN type में आना है APN type में आना है APN type में आपको not set अटा देना है यहाँ पर आपको लिखना है Default, XCAP देख लिए ध्यान से दोस्तों Default, XCAP यहाँ OK कर देना है यहाँ आपको APN protocol में IP भी 4 सेलेट करना है एक बार में यह नहीं सेलेक्ट होगा केवल IP बस लिख्यार आप देख पा रहे होंगे इसको दूसरी बार फिर से सेलेट करना है तो आगया आप IP भी 4 APN roaming protocol में भी आपको IP भी 4 करना है वैसा ही करना है बेरर में आपको आना है उसमें से आपको केवल LTE ही सेलेक्ट करना है ओके यहाँ आपको MVNO टाइप यह है में सेटिंग जो जीओ ने भी लांच की है MVNO टाइप में आपको यहाँ SPN सेलेक्ट करना है और MVNO वैल्यू इसी निचे आप देख रहे हैं यहाँ आपको GEO 4G लिखना है यह आपको ऐसा लिखना है फर्स्ट लेटर आपका GEO का J आपका capital रहेगा बाकी इसमाल रहेगा फिर 4 space for capital G इसको आपको ऐसा ही लिखना है दोस्तों इसके बाद आपको OK कर देना है और setting आप एक बार और देख लिजिए APN में आपको GEO NET Name आपको भी रख सकते है server geo.com यह main है देख लिजिएगा APN type default comma escape APN protocol IPv4 APN Roman protocol IPv4 bearer LTE MVNO type में आपको SPN MVNO value GEO 4G यहां से आपको इसको save कर देना है इसे NET आपको ON ही है यहां पर तो दोस्तो मैं भी आपको download करके चलिए मैं अपना phone update मांग रहा था मैं आपको करके दिखा देता हूँ अगर हो रहा है download तो यह देखिए दोस्तो ऊपर notification पैनल में देखिए आप 1.6 MB 2.3 MB per second 2.6 3.6 MB per second से download हो रहा है यह देखिए आप यह देखिए अगर यह वीडियो आपको help कर रही हो अगर स्पीड आपकी बड़े तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करियेगा और ज्यादा ज्यादा शेयर करियेगा दोस्तों पहली वीडियो मेरी प्लीज एप्रेशेट करियेगा आप लोग के दोस्तों